दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसका साइज है ट्वेंटी फाइव क्रॉस फोर्टी, पच्चीस बाई चालीस का House PLAN है। पूरा स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही बेहतरीन प्लान है विद car parking. और तो इसी प्लान को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर, बहुत ही बेहतरीन प्लान आप देख भी पा रहे होंगे। पूरा मॉडल मैंने यहाँ पर डिस्कस किया। अगर आपके पास भी साइज है ट्वेंटी फाइव क्रॉस फोर्टी का तो आप इस मकान को ज़रूर डिज़ाइन कराएं, क्योंकि ये एक रिकमेंडेशन पर मैंने बनाया है मकान और हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है। अगर आप भी कोई मॉडल डिज़ाइन करवाना चाहते हो तो आप हमें comment करके बता सकते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश जरूर करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। अब हम बात करते हैं इस प्लान की, लेकिन उससे पहले आपको एक अनाउंसमेंट करना चाहेंगे। अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर, आप मुझे कांटेक्ट करें और आपके अकॉर्डिंग जो भी आप चाहेंगे, हाउस क्रिएट कराना, स्कूल का मकान डिज़ाइन, जो भी चाहते हैं सभी क्रिएट किए जाते हैं लोग। लेकिन वो एक पेड सर्विस है, लेकिन उसमें आपको क्विक रिस्पॉन्स मिलेगा। आपके अकॉर्डिंग ए टू जेड जो भी आप साझा करेंगे जानकारी, उसके अकॉर्डिंग आपका घर डिजाइन किया जाएगा। तो आप हमें वहाँ भी कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप पर। तो आज का जो मॉडल है ट्वेंटी फाइव क्रॉस फोर्टी का, उस मॉडल को डिस्कस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले मैं इसे मॉडल को जूम करके आपको दिखा देता हूँ, उसका टेक्सचर वगैरह। मैंने जो दोस्तों टेक्सचर रखा है ये केवल ईंटों का ही रखा है, जो नॉर्मल सा ईंट होता है, क्योंकि आपने देखी बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं तो ईंटों का टेक्सचर भी लगता है। कुछ ईंट आते हैं ऐसे जो बिजली से पके होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स ईंट होते हैं, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी से पके होते हैं, बहुत ही साफ़ सुथरे होते हैं। और जो नॉर्मल ईंट आता है तो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होता है, लेकिन जो साफ़ सुथरा ईंट होता है उसका अगर आप घर क्रिएट करवाते हैं तो आपको ना तो टाइल्स लगवाने की आवश्यकता होती है, ना पेंट कराने की आवश्यकता होती है, बेहतरीन सा लुक देखने को मिलता है। तो उसी को मॉडल पर मैंने डिज़ाइन करा किया है ये मॉडल। तो सबसे पहले इसका ग्राउंड फ्लोर हम डिस्कस करेंगे। तो ग्राउंड फ्लोर के लिए मैं आपको ले आया हूँ नीचे, तो इसको मैं मैक्सिमम जूम करता हूँ। तो सबसे पहले आप इसकी रेलिंग देख लें, मैंने यहाँ पर रेलिंग क्रिएट किया है। फिर सबसे पहले आपको कार पार्किंग का स्पेस मिल जाता है और ये आपको पार्किंग का भी स्पेस मिल जाता है, ये कार पार्किंग का स्पेस। साथ में उसी के नीचे आपका स्टेयर्स है जीना, जो कि आप चढ़ेंगे। और सबसे पहले आपको मिल जाता है एक गेस्ट रूम, ये देख पा रहे होंगे, गेस्ट रूम देख पा रहे होंगे। और आप इस गेस्ट रूम के लिए फ्रंट से मैंने एक विंडो दिया है, साइड से एक डोर भी दिया है। अब हम बात करते हैं इस वाले डोर की। तो यहाँ से जैसे आते हैं तो आप आ जाते अंदर इंटर कर जाते हैं। और इस साइड में आपका एक कंबाइंड लेटरिन और बाथरूम दिया है बड़ा सा। इस साइड में आपका बड़ा सा किचन है जिसके अलग अलग डोर दिया है। और पीछे तो बेडरूम देख पा रहे हो, दोनों बेडरूम के लिए अलग अलग मैंने डोर दिया है, ये देखिएगा। और सबसे पीछे की बात करें तो इस रूम के लिए सेपरेट लेटरिन मैंने यहाँ पर दी है, इस रूम के लिए सेपरेट लेटरिन यहाँ से दी है। सभी का डोर आप जब इस वाले पोर्शन पे आते हैं, जो कि आप यहाँ पर जाल रखवाएंगे अपनी छत पे, जिससे वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम ना हो, दोनों रूमों में प्रॉपर तरीके से धूप वगैरह भी आएगा पीछे से। और ये लेटरिन बाथरूम जो भी है लेटरिन है, ये आपको पहले यहाँ पर आना पड़ेगा इस डोर से, और इसके बाद आप दोनों में इंटर कर पाएंगे। तो ये क्यों मैंने दिया है दोस्तों, यहाँ पर आप जो भी गेट दोनों लगवाएं वो जालीदार लगवाएं, इसमें ऊपर आपका जब इस वाले जगह पर जाल रखेगा तो यहाँ से छत से आपका रोशनी आता रहेगा प्रॉपर, और आपके दोनों ये रूम है वेंटिलेट होते रहेंगे। अब हम बात करते हैं, ये किचन है, ये एक और लेटरिन बाथरूम है कंबाइंड दोस्तों यहाँ पर, या केवल आप बाथरूम इसे बना सकते हैं। और ये आपके ही गेस्ट रूम है, और ये कार पार्किंग का स्पेस, और आपका ये स्टेयर्स। और फ्रंट में बात करें ये आपका बाउंड्री वगैरह है। तो ये ट्वेंटी फाइव क्रॉस फोर्टी का ग्राउंड फ्लोर है केवल दोस्तों। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर पर मैंने कुछ भी डिजाइन नहीं किया, सेम टू सेम वही डिजाइनिंग है, सिर्फ रेलिंग का डिफरेंस है। आप अगर देख पाएंगे तो इस वाले रूम में बिल्कुल वही रूम, सिर्फ ये रेलिंग मैंने बना दी, कांच का चारों तरफ देख सकते हैं ग्लास पूरे लगा दिए हैं, जो कि एक बेहतरीन लुक आपके मकान को और देने लगता है। और सारी चीज़ें वही हैं, वही बेडरूम, वही दोनों बेडरूम, वही गेस्ट रूम, इसको आप जो भी चाहें वो बना सकते हैं, सारा पूरा डिज़ाइन वही है। लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर भी मैंने कुछ डिज़ाइन नहीं किया है, सिर्फ चारों तरफ बाउंड्री क्रिएट कर दी है चार फीट की, और आपका फ्रंट में भी गिलास का रेलिंग बना दिया है। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये आपका एक दोस्तों स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी है, जो कि आप छत बनवा सकते हैं और साथ में आपके कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो आप ये देख पा रहे होंगे पूरा मॉडल आपने, मैंने इसे जूम करके भी दिखाया, आप और जूम करके देख लीजिए, इससे आपको टेक्सचर वगैरह का समझ में आ जाए और आप हूबहू बिल्कुल सेम टू सेम मकान बनवाए। बहुत ही बेहतरीन प्लान है। जैसा भी आपको लगा हो हमें अपना ओपिनियन जरूर दें, comment करके बताएं, लाइक करके बताएं, साथ साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ। और अगर आप कोई रिकमेंडेड मॉडल बनवाना चाहते हैं तो आप हमें comment करके बता सकते हैं। और यदि आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। Thanks for watching.